हेलो मैं डियर स्टुडेंट्स कैसे हो आप सभी आई होब कि सभी अच्छ होंगे हेल्थ होंगे एंड फिट होंगे मैं भुपिंद्र सिंग बिश्ट एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल दस्कॉलर्स हाउस में स्टुडेंट्स तयार हुजाईए आज हम फिर से Mixed Questions की सिरीज को यहाँ पर continue करने वाले हैं यहाँ पर 21 क्लासे आपकी करवादी है Mixed Questions सिरीज की आज हम करेंगे 22nd नमबर की क्लास इसमें आपके काफ़े important questions करवाई जा रहे हैं सभी लोग जिन लोग ने वीडियो नहीं कराईए आप लोग को यहाँ पर देखिए Mathematics का Complete Revision करवा दिया है One Shot करवा दिया है ठीक है और हर एक चप्रे के 6-7 lectures ले रखें अगर आप playlist चेक करेंगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा आप लोग जो भी डाउटर सब क्लियर हो जाएगा सो चलिए फ्रेंड्स इस क्लास को अब स्टार्ट करते हैं जो लोग भी शेयर पर आज पहली बार जुड़े है लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लेना बैल अकिन को सभी लोग प्रेस जरूर कर लेना क्योंकि आपको पता है यह क्लास आप तक सामको 6 बज़े मतलब इमनिंग 6 पीम यह क्लास आप तक पह कर लें। सब सब अब करते हैं आपको ​ कर तोलिषिक हैं लेकिन अगर वह सकते हैं लेकिन वह सकते मतल POW्ल की को नहीं मिल तो आपको थोड़ सा difficult हो सकता है तो देखिए मैं आपको कराता हूँ तयार है ना इस question के लिए A, B and C, D are common tangents to two circles of equal radii prove that A, B is equal to C, D, दोस्तों देखिए बिलकुल ध्यान से सुनना मैंने unequal radius वाले question अभी इससे पहले लिक लास में आप कराया था बड़ यहाँ पर कौनसा आगया equal radius वाला आगया है तो देखिए बिलकुल ध्यान से और प्यार से करेंगे इन questions को ठीक है दो ध्यान सुनना ये दोनों equal है इनकी radius क्या है? एक कुल है छोटा वाला दिख रहा है इसको आप correct कर सकते हैं ये दिख रहा है छोटा बड़ा सो इसको बरावर कर लेते है आए इस में लिजी ये माल लेजी तो equal circles है ठीक है जिनका center है कुछ center माल लेजी ये लेजी ये है माल लेजी O center इसका है O dash और राइट चलिए तो देखिए यहाँ पर दो circle की common tangents है मतलब इस circle का जो tangent होगा वो इस circle का भी होगा तो common कैसे बनेगा ये बन गया और same इसका भी common tangent ये और राइट तो circle को सब बड़ा कर लेजिए आए तो दो circle है जिनके common tangent से इसको नाम दे सकते है A, B and इसको लेजी जेए C, D देखिए students यहाँ पर एक चीज यहाँ पर proof क्या करना है that to proof यहाँ पर लेख सकते हैं आपको proof करना है देखिए सबसे पहले to prove that क्या कि A, B जो है वो C, D के बराबर होना ची देखिए students यह कैसे होगा A, B, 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 C, D आपको थोड़ा सा यहाँ पर में डिमांग लगाना पड़ेगा A, B, C, D के रावद तभी हो सकता है जब देखिए क्या यहाँ पर एक quadulator आपको form करना पड़ेगा देखिए आप कैसे करेंगे ध्यान सुनना उसके बारह हैं बाद में सोचेंगे यहाँ पहले एक काम करते हैं हाँ पर construction थोड़ा सा आपको construction की तरफ ध्यान देना पड़ेगा देखिए construction में क्या करना है आपको कुछ line से उनको join करना है मतलब line क्या है देखिए यह है आपकी radius मान सकते हैं यह O है center का O, A and O, D को join कीजिए join बिल्कुल S है लिखना है आप लोग पूरे marks विलेंगे आपको join O, A, O, D अब S ही आपको यहाँ O, B O, B and O, C इनको join कर लिजिए लोग मैं join करता हूँ ठीक है अब ध्यान सकते हैं इस तरीक से join करना जब आप आप join कर लेंगे तो यहाँ ध्यान देना की बिल्कुल स्टेट लाइन होनी चीए A से लेकर D तक पूरी स्टेट लाइन होनी चीए इस तरीक से join करना ओल्राइट मालीजी यह है point of contact और इसका point of contact यह है देखे इस तरीक से join करना बिल्कुल same as it is यह लिजिए सो हमने join कर लिया इसमें ध्यान से सुनना यहाँ पर देखे मैं आपको पता हूँ इत्ची सुनिए यहाँ पर आपको पता है OA, OD यह सब बराबर है O, O, B, O, C यह सारे एक दुसरे के बराबर है क्योंकि यहाँ पर यहाँ दोनों circle की radius equal है देखे, students यहाँ पर एक छोड़ा सा काम करना आप लोग लिख सकते हैं क्या कि AC जो है AD जो होगा और BC के बराबर है direct लिख लिजिए that AD is equal to पहले आप लिख सकते हैं यहाँ पर देखिए AD और BC के straight line है ठीक है AD and BC are straight lines ठीक है ना आप माल लिजिए let लिख लिख लिजिए let AD and BC are straight lines अब ऐसी भी दिख रहे हैं आपको let AD and BC are the straight lines और यह straight lines है यहाँ पर देखिए AD बराबर BC भी हो गया AD बराबर BC क्यों क्योंकि यह क्या है दोनों circle के equal radius है ठीक है equal radius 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 of two circles ठीक है equal radius of two circles अब देखिए स्वेंट्स ठीक है देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ यह कैसे equal है अभी आप समझ सकते हैं देखिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ इसको इतना लिखना नहीं है खले length दी जाएगा question अभी question ने क्या रहा कि देखिए question ने क्या बोला है यहाँ पर कि दो equal radius है यहाँ लिखा भी है देखिए क्या लिखा गया two circles common tangents to two circles of equal radius equal radius का मतलब यह हुआ कि OH होगा O dash B के बरावर होगा and OD जो होगा O dash C के बरावर होगा और यह आपस से भी दूसरे के बरावर है अब देखिए मैं आपको बताता हूँ simple सा फंडा क्या है यहाँ पर देखिए आप first और second को जब plus करेंगे equation first plus equation second को plus करेंगे तो आप लिख लिखेंगे OA plus OD is equal to O dash B plus O dash C तो लिखेंगे समझ माया अब OA और OD मिलके क्या बना रहे हैं आपर OA plus OD मिलके AD बना रहे है और ऐसे ही यह दोनों मिलके BC बना रहे है तो देखिए students आगे आपको यहाँ से कि AD बरावर BC क्योंकि equal radius थे उससे पहले यह सब आप लिख सकते हैं कोई problem नहीं है लेकि मत लेखिए यह आपको understood है कि यह समझ माया रहा है यह यह radius है circle के equal है equal होन के कारण AD जो है BC के बरावर भी हो जा रहा है AD जो है BC के बरावर हो जा रहा है ठीक है और यह हमने state line मान ली बस simple सी चीज़ है अब देखिए कुछ नहीं करना है ध्यान सुने यह हम बता लगए कि AD परावर BC इसको आप पहली किसर मान सकते next thing सुने है देखिए एक property आगई जर्दल की tangent drawn to a circle is perpendicular to its radius मतलब ध्यान सुने tangents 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 of a circle is perpendicular to the radius यह आपको लिखना जरूरी है और राइट radius through the point of contact यह जरूरी लिखना है through the point of contact से ठीक है अब इससे क्या हो रहा है इससे जहांत होना यह perpendicular हो गया अब इससे क्या proof हो रहा है दीखिए OA मतलब OA जो है perpendicular OA इस perpendicular to AB ठीक है यह इसी से हुआ next thing यहाँ पर same ऐसी लिख सकते है OD is perpendicular to देखिए OD is perpendicular to DC OD is perpendicular to DC आप यहाँ से क्या हो रहा है देखिए सबी लोग ध्यान से सुनना आप लोग ठीक है अब जब यह perpendicular हो गया तो हमें पता लग जाए कि एंगल OSB क्या हो जाएगा 90 डिगरी हो जाएगा and एंगल ODC बी 90 डिगरी हो जाएगा ठीक है ODC बी 90 डिगरी हो जाएगा ठीक है एक काम कर लेजिए जब पर 90 डिगरी है तो एक साथ इनको इक कर लेजिए और इसको second equation माल लेजिए अब एक काम करते है similarly आप इस तरह से लिखते है कि O-B देखे सब लोग दियाँ में न O-B is perpendicular to AB ठीक है यह सब इसी से हो रहा है and O-C is perpendicular to DC All right DC So यहाँ से भी मैं पता रहाएगा कि All right ध्याँ सुनना देखे क्या क्या लिख दिया मैंने O-D-C Sorry O-B की बात हो रहे तो यहाँ यह नहीं आएगा सब लोग ध्याँ देना ठीक है O-B O-B is perpendicular to AB and O-C is perpendicular to DC So इससे पताल लगए है कि O-BA जो एंगल O-B दिख सकते हैं ऐस O-BA is equal to angle O-C-D O-C-D और यह दोनों के 90 degree के equal हैं देखे सुननर्स अब ध्याँ सुनना अब कोई ऐसा quadrator जिनके दो opposite sides सो equal है और सारे के सारे angle 90 degree के हैं So क्या बन जाता है एक rectangle form हो जाता है यह आपको पता है rectangle form हो गया So उसका मतलब this quadrator ABCD becomes a rectangle this quadrator ABCD becomes a rectangle क्योंकि इनके सारे angles के हैं 90 degree के हैं और दो opposite sides equal है तो उससे क्या हो जाएगा अगर किसी दो opposite sides equal हो गई है तो उसके क्या ध्यान सुनना अगर यह और यह वाली side equal हो गई है तो क्या होगा यह और यह side भी equal हो जाएगी तो यहां से आप लिख सकते हैं from equation first equation first, second and third देख लिजिए आप लोग सब बराबर हो चुके है ADBC के बराबर हो चुका है ADBC के बराबर हो चुका है तो अगर rectangle बन गया है तो आपको क्या करना है अब देखे, rectangle बन गया तो है लिखना 10 AB is equal to DC 10 AB is equal to DC ठीक है यहां है hands लिख देना यहां सीदे लिख देना hands AB is equal to DC क्योंकि opposite sides of the rectangles are equal होती क्योंकि हाँ लेंग्थ है और लेंग्थ यह breath और breath बिल्कुल आपको ऐसा ही करना है यह आपका बहुत ही important question है most important question है एक बर आप चेक के लिए OA is perpendicular to AB OD is perpendicular to DC उससे angle OAB देखें न है यहां पता है आपको perpendicular ही होते हैं सब यह आपको पता चल गया होगा ठीक है और यह दोनों देखें यहां पर से आप लिए भी लिए सकते हैं कि AB क्या है parallel है DC के भी अगर नहीं लिखना कोई बात नहीं so angle OAB is equal to angle ODC OAB is equal to ODC फिर O-BA O-BA is equal to O-CD ओर राइट यहां देखें सब 90 डिगरी के हैं यह दोनों भी और ठीक है अब 90 डिगरी के हैं so आप लोग लिख देने यह पिसम नहीं लिख लिया है यह सब from कोई दिक्कत नहीं नहीं भी लिखा था from के first, second and third से क्या पतलाईगा यह सारे देखिए आप लोग ध्याल सुरना A, B, C and D angle A is equal to angle B is equal to angle C is equal to angle D ओर राइट अब जब मैंने लिखी दिया है 1, 2, 3 करके तो आपको लिखने की ज़रोत नहीं यह वाली चीज अगर लिखने चारे लिख लीजिए is equal to 90 degree no problem students यह clear है आपका answer यहाँ मिलेंगे आपको 4 माग सा question आएगा तो definitely 4 माग इसमें आपको मिलेंगे तो चलिए सुड़ाइट सर्कल का second question most important फिर से आपको कराता हम भूद अच्छा question है ध्यान देना आप सभी लोग ठीक है चलिए very good आईए चलिए students अब हम करेंगे अपना question number second सर्कल का फिर से most important question है ध्यान देना आप लोग आपके paper में आएगा तो देखिए हाँ पर क्या लिखा गया ये question फिर से थोड़ा सा difficult है पढ़ने में difficult है लेकिन करने में आसान है proof that the center of a circle touching two intersecting lines lies on the angle bisector of the lines क्या बोल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा देखिए proof करना है कि center of a circle का center है जो की दो intersecting lines को touch कर रहा है ठीक है दो intersecting lines को touch कर रहा है जो की lie कर रहा है angle bisector of the lines तो lines के angle bisector है वहाँ पर ठीक है देखिए student ध्याँ सुननस पर question क्या कह रहा है देखिए आपको क्या करने सबसे पहले simple है आप एक figure बनाएंगे ऐसे माने जी ये point O है देखिए अब O point है न क्या बोलागा center O जो है वो touch कर रहा है किसको दो intersecting lines को touch कर रहा है तो पहले आप एक काम कीजिए दो lines बना लिजे ऐसी जो की circle से बननी चाहिए और intersect होनी चाहिए तो यही बन सकता है tangent ही बन सकते है और तो हमें कुछ पता नहीं है आपर सो मान लीजे आपके पास एक L1 line है एक L2 line है और राइट यह द्यान सिंगे देखिए इस्टोरेंट्स यहाँ पर से क्या बन रहा है L1 और L2 के बीच में यहाँ पर क्या बन रहा है देखिए इन से क्या होगा एंगल बाइस सक्टर भी बनेगा रहा है एक कांग देखिए सबसे पहले आप लिख दिखिए आप लोग लिखिए कि सब्सक्राइब लिख सकते है सब्सक्राइब पॉइंट ओ देखिए पॉइंट ओ टच इस दा लाइन ठीक है लाइन्स एल बन एल टू एट अ पॉइंट एड़ पॉइंट लिख सकते है एड़ पॉइंट कहाँ पे टच कर रहा है सब्सक्राइब लिजिए अट पॉइंट यह माले जिए यहां कर रहा है एक ले लिजिए आप इसको पी ले लिजिए इसको आप लोग क्यू एजूम कर लिजिए और यह होगा आपका ठीक है तो एड़ पॉइंट और क्यू एंड आड़ ठीक है एड़ पॉइंट क्यू एंड आड़ पे टच कर रहा है देखे लिखे आपको is equal to or हो गया क्योंकि यह क्या है radius boundary circle के इस तरह की से की radius of the circle very good clear है इतना लिखे आप लोग ठीक है radius of the circle देखे इस तरह से touch किया कि oq क्या है or oq जो हो गया or के परावर हो गया and q and r लिख सकते है q and r क्या है points of context है ठीक है आपको लिखना है लिख लीजिए नहीं तो no problem अब देखे शुरेंट यहाँ पस एक चीज और आपको पता चल रही होगी वो क्या है कि q, p, q, p p, q and r क्या है tangents है किसी circle के जिसमें p क्या है एक external point है so property होती है कि external point है p और p, q and r एक tangent है ठीक है so यहाँ से property क्या होती है कि यह दोनों भी क्या होंगे आपके equal हो जाएंगे ठीक है tangents drawn from an external point to a circle are equal अब देखें आप लोग क्या किजिए एक line draw कीजिए उसे लेकर p तक ठीक है यह करीए अपने op करीए बस इस question में आपको ध्यान देना आपको यह proof करना है कि जो op line है यह इस वाले line को क्या कर रही है bisect कर रही है बस इतना ही ध्यान देना मतब उससे यह पतल जाए कि ob center पर lie कर रहा और जो की क्या कर रहा है l1 और lt का देखें क्या लिखा गया question में yes यहाँ देखें proof that the center of a circle touching two intersecting lines जो की lies कर रहा है on the angle bisector of the lines ठीक है इन दोनों lines के जो angle bisector है ठीक है जो की यहाँ पर बनेगा वो o जो है वहाँ पर lie कर रहा है देखें o lie तो कर रहा है इसके सामने ठीक है इन दोनों से बनना ला angle bisector बनेगा यह देखें बन रहाँ angle bisector यह बन गया यह angle bisector कर रहा है यह कर रहा है यह कहाँ लाई कर रहा है ओपल लाई कर रहा है बस यही proof करना है और simple सी चीज़ी है कि students आपको यह proof करना है कि OP जो है line जो OP है वो bisector कर रही है किसको Q, P and R को Q, P and R अब यहाँ पर एक point है O ठीक है अब इनके लिए कोई होगा angle जो इनको bisect करेगा ठीक है वो क्या करेगा O देखें सेंटर से आएगा यह ही सारा सेंटर से देखें हाँ सारा ठीक है कर लिया मतलब O से लेकर P तक O P line ने क्या कर दिया इस Q, P, R को equally divide कर दिया मतलब bisect कर दिया इसका मतलब bisect करने से मतलब यह होगा कि आपको यह proof करना है कि angle Q, P, O, बराबर O, P, R जब यह दोनों angle equal हो जाएगे तो आपको पता लग जाएगा ठीक है आपको पता चल जाएगा कि O P जो है line वो Q, P, R को bisect कर रही है बस इतना ही इसमें proof करना पड़ता और कुछ नहीं proof करना पड़ता आएगे proof कैसे करेंगे जड़ा देखते है सब लोग ध्यास चुनना ठीक है इसका मतलब यह होता है कोई line अगर backside करती किसी angle को सो दो equal parts में divide कर देती है दो equal parts मतलब दो equal angles में divide कर देती है आएगे students सो चलिए यहाँ पर देखिए O Q बराबर होगा ठीक है अब देखिए हम लोग उसको prove कर सकते है किस से देखिए सो आप लिखना सब से पहले in triangle O Q P and triangle O Q P and O R P लिख लिख लिजिए O R P सब से पहले चे इन्हें हमें आप क्या करना है similar propan of the congrant दिखाना है कि यह triangles के हैं congrants है corresponding angles of the congrant triangles are equal करके वहाँ से पहले चल जाएगा सो देखिए आप लोग चाहिए सब से पहले लिखना कि O Q ठीक है लिखना यह जो लिखा है लिखिए O Q बराबर O R O Q बराबर O R O Q बराबर O R Q है क्योंकि radius है एक circle के radius of the circles अल्राइट second thing is एक चीज़ और O P और O P common है O P is equal to O P लिखना आप लोग यह लिख देता है O P is common लिखना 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 the last thing is चलिए एक और चीज़ है आपको पता है कि P Q बराबर PR होंगे क्या होंगे P Q बराबर PR होंगे इसमार होना tangents of a circle आओ है ठीक है so by SSS Congress Rule जो आपका triangle है O Q P वो क्या हो गया similar हो गया triangle O R P के ठीक है O R P देखे O Q P similar हो गया O R P के तो by corresponding angles of the Congress triangle corresponding parts of the Congress triangle से आप लिख सकते है by C P C T लिख लिख लिए उससे क्या हो गया आपका ये वाले angle बराबर हो गये ये इसके बराबर हो गया तो ये इसके बराबर हो गया मतलब यहां से ये भी पता चल गया कि O P एक line है ठीक है जो इस वाले angle को bisect कर रही है बस इतना इससा प्रूफ करना था तो ये प्रूफ अपका हो गया और साथ में आप ये भी लिख सकते हैं इसमें क्या कि therefore O lies on the bisector of angle between L1 and L2 ओल्राइट ये लिख सकते हैं नहीं तो आप डिरेक्ट लिखेज़े by cp ct angle O O P and Q O P Q is equal to angle ठीक है देखे cp ct angle O P Q is equal to O P R O P R यही हमें प्रूफ करना था इस कारण क्या हमें पता लग गया है इस कारण क्या पता लग गया है देखेए सभी लोग ध्यांस ने जो लिखा था बिल्कूल बैस है कि therefore O lies on the bisector of angle ठीक है O lies on the bisector of the angles between L1 and L2 इससे ये प्रूफ हो चुका है और ये भी सांसा कहा सकते है कि O P क्या हो गया O P line जो होगी वो bisector होगी किसे ठीक है किसकी bisector होगी जो भी angle form हो रहा है L1 और L2 से ठीक है जो भी angle form हो रहा L1 और L2 से ठीक है उसको bisect कर दिया किसने O P line है simple सी यह लिखना कि Q P R को किसने बाइसेट किया ओपी लाइन ने बाइसेट कर दिया सो यह हमारा clear हो गया इसका answer आपका यह था आप लोग लिखना चाहेंगे तो लिख सकते है इस तरीके से therefore o lies on the ठीक है क्या लिखेंगे देखिए therefore o lies on the bisectors of angle ठीक है lies on the bisectors of angles between l1 and l2 ठीक है यह मैंने शुरू में जा दिया आपको o lie कर रहा है वहाँ पर जो इन दोनों का bisectors कर रहा है ठीक है जो दोने angles के bisectors बन रहा है वहाँ पर o lie कर रहा है ठीक है देखिए between angle between angles between l1 and l2 ठीक है l1 और l2 के बीच में जो भी एंगल बन रहा है ठीक है वहाँ पर ठीक है क्या आप कर रहा है ओ जो है लाइक कर रहा है उनसे जो भी एंगल बन रहा है ठीक है वहाँ पर ओ लाइक कर रहा है तो एंगल क्या बन रहा है वहाँ पर से QPR और यहीं पर इस QPR पर देखिए ओ लाइक कर रहा है क्योंकि इस लाइ आपको क्लियर होगा काफी important question था इसको आप note कर लेना बिल्कुल यह question आपका exam में आपको देखने को मिल सकते है और अब हम बढ़ते हैं कहाँ पर अपने next question की तरफ जो की कौन सा है चलिए students तैयार हो जाएए सभी लोग AP का बहुत सांदर question अब जो है question यह जो first two question थे आपके इनको आप copy में note कर लेना ऐसे question सकते देखने को मिल गए तो आपको क्या करना है मैंने आपको बता दिया सुरेंस ध्यान से सुनना बहुत अच्छा question से ओर राइट चलिए तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है तो ninth term of AP is equal to seven times the second term तो ninth term AP का जो ninth term है ninth term बोला तो A9 और राइट ninth term of AP is equal to क्या बोला है ninth term of AP is equal to is equal to seven times the second term second term के seven times second term के seven times so seven times of the second term इतना करना है सुरसा solve कर सकते है इसको A plus 8D seven और यह आगया A plus D आगया so देखिए A plus 8D is equal to 7A plus 7D इसको यहाँ लगे इसको यहाँ लगे तो इससे पता लगता हमें की 8D minus 70 कितना होगा D और यह जागा 6A so यह तो हमारी पहली चीज आगई यहाँ से ठीक है next thing जा दे रखा second case में दे रहा है कि 12th term है वो exit कर रहा है ठीक है देखिए सबसे पहले चीज इन गोसें को गन्ने लिए मैं आपको बहुत चीजी तरीका बता रहा है जितना exit कर रहा है उसको आप पहले लिखेजी जी मतब कों कर रहा है 12th term क fits exceed तो कर रहा है लिखिए कोई बात नहीं देखिए 12th term exceed तो कर रहा है कितना 2 by 2 से मतलब 2 तो exceed कर रहा है अब कौन से term से कर रहा है और कौन से term के कितने time से कर रहा है बात यह है ठीक है कौन से term से कर रहा है और कौन से term के कितने time से कर रहा है बात यह है तो इस question में किसी term के कुछ time से कर रहा है तो मतलब ध्यान सुनना कुछ नहीं यहाँ पर simple सी बात है कि लिखा गया है and the 12th term exceed 5 times so 5 times तो exceed कर रहा है लेकिन 5 times अब times बोलाता मतलब किसी term के कुछ time से कर रहा हुआ so किस term के कितने time से third term के 5 times से so मतलब third term के 5 times से ठीक है third term के 5 गोने से 2 exceed कर रहा है 2 exceed कर रहा है देखे स्टेंट बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होने ची इतने अराम से प्यार से आपको बताया जा रहा है so please आपलो focus रखिए यहाँ पर ध्यान रखिए ऐसी कोई चीज नहीं है कि जो आपको ना आये समझ में और ऐसी कोई भी चीज नहीं में आपको टायत हो उसके लिए क्या करना पड़ता है बस जो पढ़ा जा रहा है उस पर आपको attention और जो concentration जो होता है वो आपको रखना पड़ता है जब का attention यहीं पर ही है आपका जो concentration है बिलकुल जो मैं पढ़ा रहा हूँ उस ही हो रहा है ध्यान आपको कहीं दर दर नहीं है तो ऐसा नहीं हो सकता आपको ना आये समझ में definitely आएगा कटिन से कटिन कोशन भी आगा अगर आपको जो समझा रहा है वो अच्छा समझा रहा है तो चलिए तो यह बात यह है कि यह देखिए ठीक है 5A3 प्लस 2 बस अब क्लियर है तो मतलब A12 से मतलब है A plus 11D अब यह कैसे हो हुआ चीज़े आपको बहुच्छे से पता है आप काफी intelligent हो चुके है अब नहीं सोचना A plus 11D देखिए students क्या करेंगे 5A plus 52010D और यह आगया प्लस का 2 देखिए students कुछ नहीं करना है इसको यहां लाईए और 11D minus 10D कितना यहां जाएगा तो D बराबर इसको बहाँ लाएगे तो 4A और प्लस का 2 D is equal to 6A यहां पर लखी जीए देखिए यह D is equal to 6A यह D की value 6 है यहां रख भी मैंने और इस उक्वाल टू 4A plus 2 इस question में आप से पूछा था कि फॉस्टा मैं common difference निकालिए निकल जाएगा 6A minus 4A कितना होगा 2A बराबर 2 यहां से A की value तो 1 आगई A 1 आगया तो D कितना आगया 6 से आगया ठीक है A की value 1 आगई ठीक है So D कितना आगया है हाँ पर 6 into 1 जो कि 6 से आगया चली सुटेंट यह बहुत अच्छी बात है आपको एक question आगया है इसी तरीके से आपको एक करना है अब हम बढ़ते हैं 4th number के question की तरफ चली सुटेंट अब आपको ले चलते हैं किस और अब आपको ले चलींगे हम height and distance की तरफ ले चलते हैं चली यह घूमना चलते हैं ठीक है So height and distance आगया बहुत चा कोशन है ध्यान से यह exam जो तना examiner point करते हैं questions को यह questions हम दे सकते हैं अपने students को हम यह questions दे सकते हैं क्योंकि student एक ही type के questions को बार-बार कर रहा है तो कुछ different क्यों ना दिया जाए तभी तो competition है तभी तो मज़ा है competition का नितो कि अगर हर कोई 90 प्लस ले आएगा तो आप भी कहेंगे सभी उष्यार हो गए तो बात यह है पेपर बिल्कुल ऐसा बनता है कि average भी बनता है toppers के लिए भी बनता है सब चीज़ के लिए बनता है बिल्कुल average भी प्रमान सकते है जिसको हर एक बच्चा कर सकता है मतलब question वो solve कर सकता है अगर वो पढ़ने बैढ गया उसका वो अपना study जो है concentrate होके कर रहा है तो उसका मतलब यह है कि वो अच्छे score भी कर सकता तो paper भी उसी लायक बनता है आप यह मत सोचिए कि बिल्कुल cutting question बन गया अलग से ही नहीं ऐसा नहीं बनता सब के लिए equally होता है paper चलिए यहाँ पर क्या लिखा है from a point P on the ground the angle of elevation of the top of a tower क्या नहीं सोचता students कि इसको diagram कैसा मना जाए देखिए अपना concentrate यहां रखिए मैं आपको दाता हूँ angle of elevation of the top of tower मतलब एक angle of elevation बन रहा tower के top का तो बन रहा है मतलब देखिए अगर angle of elevation tower के top का बन रहा तो कहीं न कहीं से बन रहा होगा मतलब किसी point से बन रहा होगा अब point किस point से बन रहा है P point से बन रहा है अब यह P point कहां पर है ground पर है सो समझने की questions करना अगर आप daily ऐसे questions की 5 ऐसे 5 questions की practice आप daily करेंगे तो बिल्कुल नहीं बोलेंगे question इस बात की मैं आपको guarantee देता हूँ ठीक है सो point P on the ground एक tower है tower ले लिजे common sense ही चीज़े चीज़े students छोटा बड़ा दिख रहा किता चीज़े और नीचे कर लेके यह हो गया माल लिजे point P और यहाँ पर से एक काप बड़ी है आप लोग from a point P on a ground एक horizontal line डाव कर लिजे base बना लिजे from a point P on a ground the angle of values of the top of the tower tower की top का angle of values से मन रहा कहां से P से यहां से मन रहा तो यहीं से कीचे इससे आपको पता चलेगा यहां से मन रहा है न from P से तो P से कीचे जो की 30 डिगरी का बन रहा है अब next thing बहुत अच्छी चीज यहां पर बोली गई है question ने बोला कि and that of the top of the flag stop वही angle of elevation ही and that of मतलब उससे पहले किसकी बाद हुई थी elevation की बाद हुई थी so and से मतलब यह है कि अब वही elevation जो है चलिए यहां पर यह flag है 30 से मैं अब इतना फ्लाइग स्टाप के टॉप का angle of elevation बन रहा सेम पॉइंट से ठीक है तो यह आपका बन रहा है कितना यहां से इतना तो हो गया आपका how much यह वाला तो हो गया 30 डिगरी का और यह बड़ा वाला हो गया आपका 45 डिगरी का बहुत अच्छा question है question है देखें कि यहां पर पूछा है कि tower की height बताइए और आपको एक चीज़ दे रखा है वो क्या है हाँ पर yes this is given to you that sorry यह नहीं रहा है आपको यह निकालना है find the height of tower अब कौन नहीं कल लेगा बहुत अराम से कल लेगा बच्चा कल लेगा आप लोग लेना चाहते हैं तो A, B ले लिए मैं direct बताता है आपको देखें 10, 30 कौन से रेट रैंगल है बन रहा है P, B and C यह P, B, C के अंदर 10, 30 बन रहा है और यह वाला H upon X all right perpendicular upon base यहां से मैं पता लगए कि 1 upon कितना हो गया देखें students यह कितना हो गया यहां से 1 upon under root 3 is equal to H upon X हो गया आप लगए X is equal to कितना हो गया यहां से X is equal to H under root 3 भी हो गया ठेक हो गया clear सबको आईए तो कि X is equal to H under root 3 अब आप यहां किजिए triangle 1060 भी लगा लिजिए 1045 degree देखें इतना पूरा कितना हो कि यह वाले साइड आएगी आप 1045 में क्योंकि H plus 5 meter कहला ही जाएगी all right so आप लेजिए 1045 is equal to H plus 5 upon base फिर से X 1045 तो 1 ही होता है H plus 5 upon X so X is equal to how much H plus 5 so X की value H under root 3 यहां रख लिजिए और यह बन कि आपका H plus 5 इसको यहां लाईए तो H under root 3 minus का H H equal to 5 H common ले लेना under root 3 minus 1 is equal to 5 देखें ऐसा नहीं कि इतना ही छोड़ के आ गए यार थोड़ तो solve करिए ठीक है थोड़ा तो रहम करिए मतब थोड़ा तो solve करिए यार इसको और solve करते कल लिजिए न यहां पर इस तरह के से risk lesson पता है आप लोगों को ठीक है चलिए so यह हो गया आपका 5 under root 3 plus का 1 and A plus A plus B A minus B 9th class A square minus B square all right 9th class में था ना इसलिए बता रहा हूँ so A square under root 3 का square क्या होगा 3 होगा 1 का square 1 so 3 minus 1 2 हो गया so यहां से इसको काट दीजिए अब यहां गया 2.5 times कर जायागा so 2.5 देखिए under root 3 के मेरे रख ले न 1.732 plus 1 all right so 2.5 into 2.732 इसको आप जबी लोग मुझे सवाल करके बता देना कितना है ठीक है कोई बड़ी चीज तो नहीं है आपर चलिए नहीं भी करूँ तो कोई दिक्काद नहीं है आप लोग तो नराज नहीं होंगे न चलिए कोई प्रॉब्लम नी students अगर आपको नहीं आ रहा तो आपके पास मुबाइल है calculate कर लेजिए लेकिन नहीं practice करिए कि ऐसा ही करना है क्योंकि exam में आपको यहां पर पता है calculator नहीं मिलता है चलिए अगली thing देखते हैं हापर क्या है 4 question हो गए हमारे जो important question है I.E. student अब यहां पर आपको बताया जाएगा question number कौन सा 5th वाला अब बहुत अच्छा question है मज़ा आईए ऐसे question आजए तो ठीक है बहुत प्यारा question है देखते हैं क्या है आईए तो देखिए यहां पर है question आपका quality question से ले ले लेते हैं आज question को last में रखते है क्योंकि अच्छा question है find the nature of the roots कप से नहीं पढ़ा भूल गयना students कप से नहीं पढ़ा बताई है काफी time हो चुका है nature of the roots के बार तो कुछ पढ़ा ही नहीं है quality question चेक कीजिए ना आपको यहां पर quality question का chapter है all right मैंने आप समय 6-7 lectures ले रहे हैं आप लोगे लिए आप चेक के रिए आपको सम्मिल जाएगा बिल्कुल नहीं डरना है कुछ है नहीं सुझा है सारे चीज आपको खरवा रखिए आप लोग देखी तो से एक बार एक बार आप playlist चेक तो करिए एक question में ऐसा नहीं होगा जो बाहर से होगा सारा आपका यहीं से आएगा इसकी मैं आपको कराटी देता हूँ आप बस पढ़ाई करना start कर लेजिए so find the nature of the roots of the quality question find the nature of the roots of the quality question ठीक है find the nature of the roots of the quality question चलिए देखिए quality question कुछ इस तरीके से 2x square minus का real root exist then find its roots यही बोला है अगर real root exist कर रहा है देखिए real root exist कहां कहां पर करता है जब D क्या हो जिया तो 0 से बढ़ा हो या D जो हो 0 के बराबर इस case में root exist करता है इस case में क्या होता है उपर आले case में जब D 0 से बढ़ा होता है roots exist तो करता है real तो होता है but different roots होता है two distinct and real roots but in the case when d is equal to 0 the roots are again real but they are equal also alright इस बात का अब ध्यान देना so ये हो गया हमारा कौन साथ सबसे पहले d to find the d what is the formula to find d and what is the d d means discriminant of this given question so d is equal to कितना होता है b square minus 4 is he my dear student चलिए so सबसे पहले आपको क्या करना है again what is a b c you know that a ये हो गया b क्यो हो गया minus 2 under root 6 और ये c हो गया ठीक है क्योंकि जो standard form होती है वो plus मो होती है ठीक है standard form सिर्फ plus मो होती है a x square plus b x plus c होती है ये आपको पता है चलिए so यहां से लेकि b कितना है minus का 2 under root 6 इसका all square b square ना ठीक है b square minus 4 what is a a कितना है 2 and what is c इतना है 3 minus 2 का square 4 होगा under root 6 का square 6 होगा so 4 into 6 और ये आगया 4 to the 24 so yes we will get the value of d which is 0 so यहां से मों बतला लागिया that d is equal to 0 means their roots are real and equal so 2 equal and real roots आएंगे मतलब जब factor आप करेंगे ना तो 2 equal roots आएंगे जैसे कि x plus 2 is equal to x plus 2 and x plus 2 तो minus 2 हा minus 2 हाएंगे इस तरीके से x minus 2 और x minus 2 है तो plus 2 and plus 2 दो roots हाएंगे कुछ इस तरीके चाहे रूट में under root में किना हो under root 3 और under 3 under root 5 under root 5 under root 3 by 4 comma under root 3 by 4 इस तरीके से कुछ भी आ सकता है तो बस equal होंगे दिहां सुनना तो बस यही करना है आपको the root the nature of roots are तो nature of nature लिख सकने है आप लोग यहां लिखता हो nature ठीक है? equal होना चाहिए यह real life में भी आपका nature जो है वो अच्छा होना चाहिए so nature क्या है देखिए nature is equal to क्या हो गया? इस के लिए इस quite equals सिनके लिए क्या हो गया? एक्वाल to equal and real roots लिख सकते हैं आप nature के मैं लिख सकते हैं two equal and real roots all right चलिए so देखिए अगर एक two equal and real roots है तो आपके पास qualitative formula है यहाँ पाद qualitative formula लिखते है x is equal to minus b plus minus under root d upon 2a यह वाला section तो पूरा 0 हो गया क्योंकि d 0 है अपर d 0 आ चुका है आपका देखिए तो उसको लिखनी जड़ात नहीं है under root के तो 0 है वो वैसी 0 हो गया all right अब देखिए कुछ नहीं करना है तो x is equal to minus b upon 2a again x is equal to minus b upon 2 यहाँ plus करिए एक बार आप इने बता था ना एक बार plus कले लिए फिर एक बार minus कले लिए तो प्लस के लिए लिए तो क्या फरक पड़ेगा plus लिजी माइनस लिजी वाला टम तो वैसी 0 हो गया तो यह होगे दो equal roots देखिए ऐसे निकालते हैं तो निकाल लिजीए x is equal to minus what is b minus का 2 under root 6 upon 2 और यहाँ से यह है 2 माइनस तो पहले से है और minus 2 under root 6 यहाँ से आगया so minus minus plus and 2 बज़ा 2 all right minus minus plus यहाँ गया 2 under root 6 upon 2 into 2 बल लिजीए और 2 से 2 कट गया देखिए students अब आपको ध्यान देना है यह तो आपके under root 6 by 2 दोनों केसमें under root 6 by 2 आपकी equal roots है real के साथ equal भी है तभी आपका यह answer है इसको थोड़ा सा और सवाल कर सकते है आप लो under root 3 into under root 2 में under root 6 को split कर ले ना इसको मैंने split कर लिए under root 3 into under root 2 अब इस under root 2 बन जए under root 2 under root 2 into under root 2 is equal to 2 under root 2 से under root 2 को मेंट लाए करें तो 2 ही तो आएगा समझे है आसके लो under root 2 into under root 2 तभी तो 2 आएगा तो यह आपके दो रूट से आपको ले जाते हैं आपको आपके अपने फेवरेट चैप्टर की तरह आप छोगे है जिसमें आप लोग को क्या डर लगता है लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं जब हमसे पढ़ने तो डरना नहीं है ठेक है चलिए तो आएए यह बहरे कोई स्वाइन यह होगे ट्वी कोलें रूट और उसके रूट यह आगए यह सब्सक्राइब करता है यह सब्सक्राइब करता है जिसमें डी जो है जीरो से कम होता है पर नेगेटिव मारते हैं वाला कुश्य है आपके नहीं है ठेक है अब अच्छी बात है कोई बात है सो यस 50 सर्कुलर प्लेट्स इच अब डामेटर 14 सेंटिमेटर एंड थिकनेस 0.5 सेंटिमेटर ओल्राइट माइड यह सब्सक्राइब का जो थिकनेस 0.5 सेंटिमेटर थीक है हाँ ठीक है ठिकनेस 0.5 सेंटिमेटर एंड 50 सर्कुलर प्लेट्स है जिन अब का डामेटर 14 सेंटिमेटर है तीक इस प्लेट्स के यह नहीं सीधे कोश्चन पर आता हूँ पॉइंट पर आता है माली जी एक circular disk है इस तरीके से अब इसके पाद दूसरी इसकी कुछ thickness है भी starting में ले लिजे कुछ thickness है अब दूसरी circular disk का आगई इसकी बहुत थिकने सोगी ठीक है save type के है इस तरीके से फिर ऐसे दूसरी आगई ऐसे करें तिसरी पे आगई समझा सभी लोग चली सो ये क्या गंडर है ऐसे करते करते क्या बनेगा एक एक cylinder form कल लेगा ये circular disk से आते रही अब 0.0.5 क्या लिखा गया 0.5 cm की 0.5 cm करते करते 50 circular disk लेनी है एक के पर एक रखनी है सो आपको पता लग जाएगा यहाँ पा है जो ये आपका आने बाला है ना टोटल अग ये क्या आएगा 50 इंटू 0.5 cm सो कितना आगया है से पॉइंट काटिंगे जो 0 बढ़ेगा 5 जट है सो उसको में लाएगा ना आपका 25 आणसर आएगा देख लीजिए ठीक है ये कटा है 5 जट सो ये 25 25 cm आगी जो कि एक सिलेंडर की अब इस सिलेंडर बन गया तो उसमें लिखा भी गया टू फार्मा राइट से क्लों सिलेंडर चली दा डामेटर अप दिस सिलेंडर इस 14 cm और रेडियस बिकाम 7 cm बन चुका है आपको क्या निकालना से टोटल सर्फेस एरिया फाइंड करना है सलेंडर का 2Pi R R व्लस H सिलेंडर है टोटल सर्फेस एरिया के लिखा 2Pi R and R व्ल्लस H मतलब टोटल सर्फेस अगे मैं बताता है किसी सॉलिड में सर्फेस है सबको टच करिए सर्फेस जने की बात कर रहो हूँ, एक तो सीय से, टोटो सीय से दिख रहा है, सिलेंडर के अंदर, और दो क्या दिख रहा है, दो बेस भी दिख रहे है, ठीक है, क्योंकि ये हॉलो सिलेंडर नहीं है, आपको पता है, सर्कुलर डिस्क लगी हुए है, तो आप इस वाले उपर अब हुष्चे को भी छू सकता है, यहां पर हॉलो नहीं है, यह एक सर्फेस है, यह भी aOR अप सर्फेस है, कैसी? शर्कुलर सर्फेस, सो 2 into area of circle, which is piR square, 2 piR square, इसको आज जब सॉल करेंगे 2 piR plus He ي आएगा, सो I hope कि क्लियर होगा आपको, यह आगा अपका यहां से, ठीक है, यह आगए आपका 7 तो यह आगए आपका 44 into 32 solve कीजिए कोई प्रावलम वाली बात नहीं है आईए 2 forza 8, 2 forza 8, 3 forza 12 21, 13 इतने फड़ाफड कर रहे हैं देखिए calculator से fast हो हम है तो यह आगए 1408 1408 cm2 चलिए मारी टियर सुरेंस I hope कि आपको clear होगा इतने अच्छे question हमने किये जो आपके most important question थे circle के मैंने आपको आज करा दिये 2 तयार कर लेना एक बात देख लेना उस question को उपर इउपर देख लेना क्योंकि आपको यहाँ पर कुछ नहीं बस statement समझभाना जी जो बोला है उसमें करना क्या है क्योंकि figure वाले question तो आप अराम से color है जिसमें diagram में उसे आप अराम से curl कर सकते हैं लेकि जिनमें diagram नहीं होता जिसमें खाली statement दिया होता है language होती है language based होता है थोड़ा कठी लगता है तो मैं आपके लिए हर एक type का question ला रहा हूँ जिसे कि आपका एक भी question मेंस ना हो अब आप लोग पहार है यह बस काम भागी काम आपका हम आपके लिए काम पूरा कर रहे है आपको अपना काम पूरा करना है सारी वीडियोज देखिए जितनी previous classes हो चुकी है जितना भी मैं आपको करवा दी है science की भी आपको पता है यहाँ पर important topics की तरफ में आपको करा रहा हूँ हाँ पर इस तरीके से की यहाँ पर electricity के numericals करवा दी है ठीक है दो या तीन lecture में और आपके electric motor भी आपको पढ़ा दी है ठीक है और साथी साथ modern periodic table के तीन lecture में आपके ले दी है और अभी हमारा last day कौन सा लेक्चर हुआ था carbon and it's compound का playlist जाके चेक करिए आपको सब कुछ मिलेगा student यहाँ पर आप बिल्कु टैंसन फिरी हो जाएए सब कुछ मिलेगा 40 में से 40 और आप कुछ सीख कर भी जाएगे लेकिन जाना नहीं है students क्योंकि अभी क्या है यहाँ पर 11th class की mathematics सुरू होने वाली है term 2 exam खतम होते ही आपके साथ हम बने रहेंगे आप यह मस होतना किस सर हमें छोड़ के चलेगे नहीं जाएंगे ठीक है जब तक आप यहाँ पर है तब तक हम भी आपके लिए so students इस तरीके से आप जितना आभी तक support कर रहे हैं हमें वैसे ही करते नहीं आखरी तक ठीक है so इस वीडियो को इस lecture को आप अपने अपने friends तक चरूर share कर देना जिनने इनकी need है all right so students end करते हैं इस class को अब हम एक बार आप देख रिजे इसको यह कैसे हुआ है क्या हुआ है ऐसे को समने काफी करा दें परसा प्लेइलिस जब चेक करेंगे तो आपको एक question मिलेंगे top के top के question मिलेंगे एक level उपर वाले next level अप ऐसे वाले questions मिलेंगे आपको चलिए students अब end करते हैं इस class को आप सभी लोग जो भी इस channel पर आज पहली बार visit हुए चैनल वीडियो को देख रहा है हमारी class को देख रहा है अगर पसंद आ रहे है आपको ए class तो आप लोग छोड़े सा काम कर देना like कर देना ठीक है share कर सकते हैं आप लोग and subscribe जरूरू करन अगर आप लोग का support रहा तो चलिए students अब हम आप से मिलते हैं next class में तब तक के लिए सभी लोग अपना खयाल रखना take care good bye have a nice day stay home stay safe and thanks so much